नमस्कार दोस्तों, EXAMgyan Mantra में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो एजीटीए और गन्ना पर्यवेक्षक में जो भी एग्रीकल्चर का सिलेबस है, इस वीडियो में हम लोग पूरा सिलेबस डिस्कस करने वाले हैं। इसमें जो आपका ऑफिशियल सिलेबस आया था, साथ ही साथ आपके पिछले पेपर, ठीक है, उसमें जो एग्रीकल्चर के क्वेश्चन पूछे गए थे सभी को एनालाइज करके आपको ये सिलेबस बताया जा रहा है और यही आपको सिर्फ पढ़ना है। इतना पढ़ लोगे तो आपकी आगामी जो परीक्षा है उसके लगभग सारे क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे। ऑफिशियल सिलेबस में ठीक है, क्या आपका दिया गया था सिलेबस, साथ ही साथ आपका पेपर्स में क्या है, सब सभी के अकॉर्डिंग आपको इसमें पता चल जाएगा। ठीक है, वीडियो को एंड तक जरूर देखना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है अगर आप लोग एजीटी या फिर गन्ना पर्यवेक्षक की आगामी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। चलिए तो साथियों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको भारतीय कृषि, कृषि उत्पाद और उसके विपणन के संबंध में जानकारी दिख रही होगी। आपका जो ऑफिशियल नोटिस है इसमें यही आपका सिलेबस दिया गया, जैसे कि आप अपने इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देख सकते हैं, पॉइंट नंबर जो दस लिखा है, ठीक है, अपना एजीटीए का ऑफिशियल सिलेबस है उसमें ये दिया गया है। तो इसमें दिया गया है भारतीय कृषि, भारत में कृषि, कृषि उत्पाद एवं उसके विपणन के संबंध में जानकारी की अपेक्षा अभ्यर्थियों से की जाती है। लेकिन हम लोगों को पढ़ना क्या गया है इसके अंतर्गत, साथ ही साथ पेपर्स में जो गन्ना पर्यवेक्षक का पेपर हुआ था और कृषि प्राविधिक का पिछला पेपर हुआ था, उसमें आखिरकार आया क्या क्या था, किस प्रकार के क्वेश्चन आए थे, किन टॉपिक्स से क्वेश्चन आए थे, हम लोग वो डिस्कस पूरे करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट जो आपको अच्छे से कवर करना है, विभिन्न फसलें, ठीक है, उनकी विभिन्न किस्में जो रहती हैं और संकर जो प्रजातियां रहती हैं विभिन्न फसलों की, ये आपको अच्छे से पढ़ना है आपके पिछले एग्जाम में भी, साथ ही साथ आगामी एग्जाम में। इससे हंड्रेड परसेंट एक ना एक आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों विभिन्न फसलों के वर्तमान में एमएसपी क्या है, ठीक है, ठीक है, मिनिमम सेलिंग प्राइस जो इसका न्यूनतम समर्थन मूल्य रहता है, सभी फसलों का क्या गवर्नमेंट द्वारा अभी निर्धारित किया गया है, ये आपको अच्छे से पढ़ना है। आपका जब भी पेपर होगा, ठीक है, आपको उसी समय के आधार पे एमएसपी जो उस टाइम रहेगा, क्योंकि गवर्नमेंट द्वारा ये, ठीक है, बढ़ाया जाता रहता है, ठीक है, तो उस टाइम जो आपका एमएसपी है, जो इम्पोर्टेंट आपकी फसलें हैं, जैसे गेहूं हो गया, आपका धान हो गया, आपकी विभिन्न प्रकार की दालें हो गई, सोयाबीन वगैरह, ठीक है, और जो आपका मूंगफली वगैरह, मक्का वगैरह, तो सभी के आपको एमएसपी अच्छे से ध्यान रखना है। आपके पेपर में एक क्वेश्चन आपको एमएसपी से पक्का देखने को मिलेगा। आगे जो दोस्तों आपका, ठीक है, आपका जो सिलेबस में टॉपिक रहने वाला है वो है आपके विभिन्न प्रकार के महत्वपूर्ण पौधे और पौधों के विभिन्न रसायन, हार्मोन और एंजाइम। बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये वाला आपका टॉपिक है। विभिन्न प्रकार की जो आपके एंजाइम रहते हैं पौधों के, आपकी विभिन्न प्रकार की फसलों के, ठीक है, चाहे उनकी ग्रोथ के लिए हो, चाहे और भी किसी कारण के लिए हो, सभी एंजाइम्स को, सभी हार्मोन्स को, सभी जो रसायन आपके पौधों में उपलब्ध रहते हैं, आपको अच्छे से कवर करना है। आपको अपनी जो परीक्षा है कृषि के पार्ट में उससे ये क्वेश्चन देखने को मिलेगा। ठीक है, एक और चीज़ मैं बिल्कुल आपको क्लियर कर दूँ, पिछला जो आपका सिलेबस दिया गया था पचास आपके क्वेश्चन सामान्य जानकारी के उसमें पूछे गए थे, जिनमें जो 25 क्वेश्चन है आपके डायरेक्ट जो स्टैटिक जीके है उससे पूछे गए थे और 25 क्वेश्चन आपके पूछे गए थे कृषि से। कृषि का जैसा कि मैंने आपको बता दिया, सिर्फ इतना उस सिलेबस में बताया गया था कि भारतीय कृषि, कृषि उत्पाद एवं उसके विपणन के संबंध में जानकारी छात्र को होनी चाहिए, लेकिन इतने से आपका काम नहीं होगा जितना मैं आपको बता रहा हूँ, पूरा कंप्लीट आपको करना है। इस बार 12 से 13 आपके जो क्वेश्चन है UPSSSC आपके पूछेगा, क्योंकि 100 नंबर का आपको पता है, 100 क्वेश्चन का आपका आगामी जो पेपर है होने वाला है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों देखो, ठीक है, पौधों की विभिन्न प्रकार की बीमारियां जो रहती हैं, ठीक है, और फसलों और पौधों की जो प्रमुख बीमारियां रहती हैं, जैसे आलू का कोई रोग हो गया आपका, किसी सब्जी के पत्ते का कोई रोग हो गया आपका, आम का कोई रोग हो गया, गेहूं का कोई रोग हो गया, ठीक है, विभिन्न प्रकार के जो भी रोग होते हैं, ठीक है, आ, तो रोग का कारण क्या है, अगर रोग किसी कवक से हो रहा है, किसी वायरस से हो रहा है, किसी जीवाणु से हो रहा है, तो उसका नाम क्या है, उसका जो, ठीक है, जंतु वैज्ञानिक या फिर वानस्पतिक हम लोग नाम कह सकते हैं, कौन सा वो केमिकल है, सभी आपको, ठीक है, ज्ञात करना है। और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे भी एक ना एक क्वेश्चन आपको अपनी जो परीक्षा है उसमें देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों भारत की प्रमुख फसलें, उनका संपूर्ण विवरण, ठीक है, उनको उगाना, यानी कि जो भारत की प्रमुख खाद्य फसलें हैं सबसे पहले तो, और जो व्यापारिक फसलें हैं उनको, ठीक है, क्या उनको किस प्रकार से उगाया जाता है, उनमें जो बीज दर रहती है, ठीक है, उनकी हार्वेस्टिंग किस समय की जाती है, उन कौन से मौसम में किस फसल को उगाया जाता है, अगर उनको उगाने की कोई पद्धति है, कोई स्पेशल तकनीक है, उसके बारे में जानकारी, ठीक है, साथ ही साथ उसकी बीज दर मैंने आपको बता ही दी। कुछ फसलों की आपको सी आर आई स्टेज वगैरह रहती हैं, जैसे गेहूं की, तो वो सारी आपको जानकारी प्राप्त होनी चाहिए। सस्य विज्ञान का ये टॉपिक है आपका एग्रोनॉमी का, तो ये आपको अच्छे से जानकारी इसकी होनी चाहिए। आपको अगर आप इसको लिखना चाहें तो इम्पोर्टेंट जो अपनी खाद्य फसलें हैं, जैसे जैसे गेहूं हो गया, चावल हो गया, ठीक है, तो जो जो इम्पोर्टेंट फसलें हैं जो आपको उंगलियों पे आप जिनको गिन सकते हो, गन्ना हो गया, मूंगफली हो गया, ठीक है, तो सिर्फ इनको ही पढ़ लेना, आराम से वाला पार्ट आपका कवर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों फसलों के प्रमुख खाद रहते हैं जो, ठीक है, जिनमें यूरिया रहता है, जिनमें आपका, ठीक है, डीएपी वगैरह जो हो गया, ठीक है, आपका टू सब आपको वो पढ़ना है। आवश्यक तत्व कौन कौन से रहते हैं फसलों को उगाने के लिए, कौन से तत्व से उसकी कमी से कौन सा रोग और कौन सा, ठीक है, फसल में उत्पन्न हो जाता है कारक, और आवश्यक जो भी रसायन रहते हैं विभिन्न फसलों के, सभी आपको पढ़ना है, और किस खाद में कितने परसेंट यूरिया और बाकी जो तत्व रहते हैं उपलब्ध होते हैं, सभी जानकारी जो है आपको होनी चाहिए इसमें। फसलों के विभिन्न प्रकार के जो अनुसंधान संस्थान हैं भारत के, ये सभी आपको याद होने चाहिए। साथ ही साथ इंटरनेशनल लेवल पर जो भी इम्पोर्टेंट अनुसंधान संस्थान हैं, दो चार ही इम्पोर्टेंट हैं, जैसे गेहूँ, एक चावल का हो गया, मनीला फिलीपींस में है जो, एक दो और आप याद कर लेना।
फसलों के प्रमुख रोग मैंने आपको ये बता ही दिया, ठीक है। फसलों के प्रमुख रोग आपको अच्छे से पढ़ने हैं। कृषि से संबंधित भारत, ठीक है, के प्रमुख अभियान कौन-कौन से रहे हैं, चाहे गवर्नमेंट ने चलाए हों चाहे किसी एनजीओ ने चलाए हों, तो कौन-कौन से महत्वपूर्ण आपके अभियान रहे हैं, ठीक है। हरित क्रांति वगैरह जो भी जितनी भी क्रांति हैं सब आपको पढ़ना है, ठीक है। दुग्ध क्रांति, हरित क्रांति, जो भी आपकी क्रांति हैं अच्छे से आपको पढ़ना है। और उनमें इम्पोर्टेंट व्यक्ति जिसको जनक कहते हैं उस क्रांति का, वो कौन थे, भारत में कौन थे, विश्व स्तर पर कौन थे, सभी आपको ठीक है आना आवश्यक है। फसलों के प्रमुख जो खरपतवार हैं, फसलों के स्पेशलाइज जो खरपत खरपतवार रहते हैं उनके आपको जो बॉटनिकल नेम रहते हैं वो याद होने चाहिए। कौन से रसायन से उनको दूर कर सकते हैं वो भी आपको याद होने चाहिए। तो खरपतवार, खरपतवार नाशी, प्रमुख फसलों के कौन से प्रमुख कीट रहते हैं और उनके कीटनाशक क्या रहते हैं, ये भी आपको आने चाहिए, ठीक है। लास्ट अपना जो पॉइंट है, भारत में फसलों को उगाने के लिए प्रमुख मृदाएं कौन-कौन सी हैं, किस क्षेत्र में किस प्रकार की आपकी जो फसलें हैं वो उगाई जाती हैं, ये आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए, ठीक है। बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये वाला आपका टॉपिक है। कुछ और आपके सिलेबस की ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो आपको पढ़नी है, ठीक है। अब ये मत कहना कि सर इतना बता रहे हैं आप। देखो मित्र, मैंने भी पिछली कई परीक्षाओं को निकाला है, ठीक है। आपकी यूपी कांस्टेबल निकाला है दो बार, ठीक है, उनचास हज़ार, इकतालीस हज़ार। मैंने एक बार एक वीडियो में आपको इसके डीबी के एडमिट कार्ड भी दिखाए थे, यूपीएसआई का रिटर्न भी निकाला है, ठीक है। इतना तो एक्सपीरियंस है। जब आप देखो किसी भी परीक्षा की दोस्त तैयारी करने में जब आप अपना फुल दोगे, ठीक है, जब अपना पूरा आप अपना कैपेसिटी दोगे, उसके बाद आप रिजल्ट में कुछ थोड़े से की, ठीक है, कामना फिर कर सकते हैं। आप थोड़ा सा प्रयास करके ये कामना नहीं कर सकती कि पूरी चीज़ मुझे मिल जाए, बड़ा करके थोड़े से, ठीक है, रिटर्न की आप कामना कर सकते हैं। तो आपको देखो ये भर्ती जो है आपकी पाँच साल के लिए एक बार आने वाली है। इसके बाद बिल्कुल मत सोचना कि 2026-27 तक आपको कृषि प्राविधिक या फिर गन्ना की कोई भर्ती देखने को मिलेगी। पिछली भर्ती गन्ना की 2016 में आई थी, AGTA की 2000, ठीक है, अठारह में आई थी, तेईस लगने वाला है, तो पाँच साल हो गए हैं, ठीक है। तो अपना आपको पूरा देना है। ये जो बारह तेरह नंबर हैं, अगर आपको थोड़ा सा मेहनत करके मिल रहा है तो आप ले लेना इनको, ठीक है। आगामी जो दोस्तों हैं, ठीक है, इसमें आपको कृषि की प्रमुख जो शाखाएं हैं ये आपको अच्छे से पढ़नी है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा सा पढ़ लेना है इनमें। कृषि की प्रमुख जो क्रांतियाँ हुई हैं ये मैंने आपको बता ही दिया। प्रमुख वैज्ञानिकों का जो योगदान था आपका एग्रीकल्चर में, भारत की, ठीक है, एग्रीकल्चर में, ये आपको पढ़ना है। पादप हार्मोन मैंने आपको बता ही दिया। सिंचाई और सिंचाई के स्रोत ये मैंने आपको बता दिया कि आपको ये पढ़ना है, ठीक है। विभिन्न प्रकार की सिंचाई की पद्धतियाँ रहती हैं ना, ये भी आपको पढ़ना है। सिंचाई पानी का मापन आपको पढ़ना है। साथ ही साथ प्रमुख फसल पद्धतियाँ जो रहती हैं फसलों को उगाने की, ठीक है, और फसल प्रणालियाँ जो रहती हैं ये आपको दोस्तों पढ़ना है।
बायोटेक्नोलॉजी, ठीक है, जो एग्रीकल्चर में है ये आपको थोड़ा अच्छे से पढ़ना है। प्रमुख हाइब्रिड फसलें कौन कौन सी हैं वर्तमान में जो, ठीक है, गेहूं की, चावल की, ठीक है, और दालों की प्रमुख फसलें, ठीक है, जो उगाई जा रही हैं उनको थोड़ा आपको अच्छे से पढ़ना है। भारतीय कृषि के महत्वपूर्ण बिंदु आपको वर्तमान की कृषि के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ लेना है। उसके बाद दोस्तों कृषि से संबंधित प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय जो दो चार दिवस रहते हैं ये आपको पढ़ना है। कृषि में विभिन्न क्षेत्रों के जो पितामह हैं ये चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ, जैसे हरित क्रांति के भारत में पितामह किसे कहा जाता है, दुग्ध क्रांति के पितामह किसे कहा जाता है, ठीक है। सिंचाई की विभिन्न विधियाँ यहाँ पे मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट लिखा है आपका, एक ना एक क्वेश्चन आपको परीक्षा में इससे देखने को पक्का मिलेगा। जैसे कि ये जो आपकी यहाँ पे दी गई हैं, जैसे सतही सिंचाई पद्धति हो गई, बाढ़ पद्धति हो गई, क्यारी विधि हो गई, नाली विधि हो गई, टाइफून विधि हो गई आपकी, ठीक है, वलय और थाला विधि जो आपकी हो गई, अधो सतह सिंचाई विधि हो गई, फव्वारा सिंचाई और बूंद बूंद सिंचाई प्रणाली। जैसे कि बूंद बूंद में आपसे पूछा जा सकता है किस देश में ओरिजिन इसका हुआ था, इजराइल में हुआ था, ठीक है। उसके बाद विभिन्न फसलों की जलमांग और उनकी जो सी आर आई स्टेज रहती हैं ये आपको पढ़ना है। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट तो गेहूं हो गया आपका, व्हीट, ठीक है, उसमें सी आर आई स्टेज आपको देखना। उसके बाद खरपतवार मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। उसके बाद खरपतवारों का वानस्पतिक प्रवर्धन आपको पढ़ना है। खरीफ के प्रमुख खरपतवार, रबी के प्रमुख खरपतवार, ये थोड़ा विस्तृत में है, ठीक है। और प्रमुख खरपतवार, खरपतवार उनके वानस्पतिक नाम, खरपतवार नियंत्रण की विधियां कौन कौन सी हैं, किस प्रकार से किस फसल की आप खरपतवार को नियंत्रित कर सकते हैं, क्या केमिकल्स डलेंगे, सब कुछ इसमें दिया गया है, ठीक है। प्रमुख फसलों में प्रयोग किए जाने वाले खरपतवार, खरपतवार नाशी, प्रमुख शाकनाशी। एक्चुअली ये जो मैं आपको सिलेबस बता रहा हूँ, जो हम लोगों ने नोट्स प्रिपेयर किए थे, ठीक है, उसमें और डिटेल में हम लोगों ने एग्रीकल्चर के इन टॉपिक्स को कवर किया है, तो मैं उनके आपको बता रहा हूँ कि ये ये आप टॉपिक्स अच्छे से, ठीक है, पढ़ें, जिससे कि आप अपने जो बारह तेरह नंबर हैं जो आपकी परीक्षा में आएंगे, इनमें से एटलीस्ट दस ग्यारह नंबर आराम से प्राप्त करें। उसके बाद दोस्तों खरपतवार नाशी, उनके व्यापारिक नाम, यहाँ पे जो शाकनाशी, खरपतवार नाशी, उनके व्यापारिक नाम लिखे हैं, ये आपको अच्छे से पढ़ना है। फसल उत्पादन, वैज्ञानिक नाम फसलों के, बीज दर कितने किलोग्राम प्रति हेक्टेयर आपको कौन सी फसल में बीज दर आवश्यक होती है, ये सभी आपको देखना है। प्रमुख फसलों की उत्पत्ति स्थल आपको देखना है। अनाज वाली फसलें कौन कौन सी होती हैं, दाल वाली फसलें कौन कौन सी होती हैं, तिलहन जो तेल वाली फसलें हैं वो कौन कौन सी होती हैं। उसके बाद रेशे वाली फसलें इंपॉर्टेंट है, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। शर्करा वाली फसलें, ड्रग वाली फसलें और मसालों वाली फसलें कौन कौन सी होती हैं, ये आपको देखना है। फसलों की महत्वपूर्ण क्रियाएं कौन कौन सी होती हैं, ये आपको देखना है। फसलों में पाए जाने वाले विषाक्त पदार्थ कौन कौन से होते हैं। प्रमुख फसलों में प्रोटीन की मात्रा, ठीक है, किस फसल में प्रोटीन की कितनी प्रतिशत मात्रा होती है, सभी चीज़ें, ठीक है।
प्रमुख फसलों में तेल की मात्रा क्या क्या होती है, प्रमुख फसलों की किस्में, उनकी उन्नत प्रजातियां कौन कौन सी हैं, कार्बन अनुपात और नाइट्रोजन अनुपात आपको देखना है, ठीक है, विभिन्न फसलों के लिए विभिन्न जो आपके उर्वरक, ठीक है, खेतों की प्रमुख खाद उर्वरकों में उपस्थित तत्वों का विवरण, ये मैंने आपको बता ही दिया पहले कि आपको ये पढ़ना है, आपके सिलेबस में दिया था, साथ ही साथ पिछली परीक्षा में पूछा गया था। प्रमुख फसलों में जो वर्णक पाए जाते हैं जिनसे उनका रंग रहता है, उनमें तीखापन रहता है, ये आपको थोड़ा अच्छे से पढ़ना है, एक आध क्वेश्चन पक्का इससे आएगा। प्रमुख भारतीय मृदाएं, ये भी मैंने आपको सिलेबस में बताया था। फसलों में विभिन्न पोषक तत्वों की कमी से होने वाले रोग कौन कौन से हैं और अन्य महत्वपूर्ण जो प्रश्न आपके यहाँ से पूछे जा सकते हैं ये सारे, ठीक है। तो ये दोस्तों सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई ये आपको पढ़ना है आराम से। बारह तेरह नंबर के जो आपके क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, आपके मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ इतना पढ़ लोगे तो दस ग्यारह क्वेश्चन कहीं नहीं जाने वाले। अब ये मैं कह दूँ कि इतना पढ़ लोगे बारह में से बारह आ जाएंगे तो भैया बारह तो ठीक है, गारंटी नहीं दे सकता मैं आपको, लेकिन दस या ग्यारह क्वेश्चन आपके इतने में से पूछ लिए जाएंगे, ठीक है। एक और चीज़, इन सभी चीज़ों की क्लासेस हम लोग आपको, ठीक है, अब डेली बेसिस पर प्रोवाइड करना धीरे धीरे स्टार्ट करेंगे। हम लोगों ने आपसे कहा था कि आपका AGTA और गेन सुपरवाइजर एग्जाम के लिए डेली बेसिस पे हम लोग अब आपका स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले अभी हम लोग सिलेबस डिस्कशन अच्छे से कर रहे हैं डीपली। एक बार मैंने सिलेबस की आपको वीडियो बताई थी जिसमें ऊपर ऊपर से किस विषय के कितने क्वेश्चंस आपकी परीक्षा में आने हैं उसके बारे में चर्चा हम लोगों ने की थी। आज इसमें हम लोगों ने एग्रीकल्चर के आपको सिलेबस के बारे में बताया है कि आप इतना दोस्त पढ़ लोगे तो आराम से जो आपके इस बार प्रश्न आएंगे, चाहे आपके गन्ना पर्यवेक्षक की परीक्षा हो चाहे AGTA की परीक्षा हो, पूरा आपका कंप्लीट हो जाएगा, इससे बाहर कुछ नहीं आपका जाएगा। एक और चीज़, बहुत से लोग पिछले जो हम लोग पेड ग्रुप चला रहे थे उनमें ऐड होने के लिए मैसेज कर रहे थे, तो दोस्तों आप अब उनमें ऐड हो सकते हैं। फिर से हम लोग एक्टिव हो चुके हैं आपकी इस परीक्षा की तैयारी के लिए, ठीक है। पिछला ही प्राइस है आपको, जिसमें कंप्लीट PDF नोट्स हैं आपकी AGTA गन्ना पर्यवेक्षक परीक्षा के लिए, डेडिकेटेड जो व्हाट्सअप ग्रुप है, साथ ही साथ जो हमारा अब नया टेलीग्राम ग्रुप है आपकी, ठीक है, जो क्विज़ के लिए, उसमें भी आपको ऐड किया जाएगा। फीस मात्र आपकी एक सौ साठ रुपये है। इसमें आपका दोस्तों जो भी सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग आपको PDFs प्रोवाइड की जाएंगी, आपकी स्टैटिक जीके की, मैथ की, हिंदी की, जो भी आपका सिलेबस है सभी PDFs। पाँच सौ पचास प्लस पेज का आपका स्टडी मटेरियल है। वन ऑफ द बेस्ट तरीके से आपके सभी नोट्स प्रिपेयर किए गए हैं, तो नोट्स की PDF मिलेगी एक सौ साठ रुपये में। इसमें ये मत सोचना कोई कि सर फ़ोन लगाएगा कि सर आप कुरियर आप जब करेंगे तब, ठीक है, पेड करेंगे हम लोग, ठीक है भैया। PDF सबको इसमें प्रोवाइड की जाएगी। और दोस्तों इसमें आपके प्रीवियस पेपर्स भी हैं AGTA के, केन सुपरवाइज़र के प्रीवियस सिलेबस है। हमारा जो व्हाट्सअप ग्रुप है इसमें भी आप अपना प्रत्येक जो क्वेश्चन है पूछ पाएंगे, आपके जो भी डाउट रहेंगे सब कुछ पूछ पाएंगे, ठीक है। ये नंबर हम लोगों का दिया गया है, जो लोग नोट्स के डेमो चेक करना चाहें, अभी जो मैंने आपको एग्रीकल्चर का बाद में सिलेबस बताया, एग्रीकल्चर के जो हम लोगों ने नोट्स प्रिपेयर किए थे उसी के अकॉर्डिंग आपको वो सिलेबस है, उसी के नोट्स का वो हम लोगों ने सिलेबस बताया है आपको, ठीक है। तो वन ऑफ द बेस्ट तरीके से आपकी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए ये सारे नोट्स आपको ठीक है बताए गए हैं। बेस्ट तरीके से आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। जो लोग दोस्तों जॉब कर रहे हैं, मैं आपको इतना इंश्योर करता हूं दोस्त, अगर आप इतना पढ़ लोगे जो भी हम लोगों ने आपको बताया है, वन ऑफ द बेस्ट तरीके से, चाहे हिंदी हो गया, स्टैटिक जीके हो गया, एग्रीकल्चर हो गया, आपका UPSSSC का प्रीवियस जीके हो गया, यूपी जीके का भी हम लोग PDF देंगे आपको 97 पेज का, तो कोई भी कमी उस नोट्स में आपको नहीं मिलेगी। सिर्फ उतना पढ़ के आराम से आप अपनी उस परीक्षा को निकाल सकते हैं। सिर्फ एक नोट्स में आपको कमी मिलेगी, अभी साइंस के हम लोगों ने उसमें नोट्स नहीं डाले हैं, लेकिन आप इस ग्रुप को जो ज्वाइन करेंगे ना, इसमें बहुत ही जल्द हम लोग साइंस के नोट्स भी आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग NCERT से प्रिपेयर करके डाल देंगे। सिर्फ उतने पढ़ लोगे, कल्याण हो जाएगा आपका, ठीक है। तो जो भी लोग, ठीक है, इस ग्रुप में जुड़ना चाहें आप लोग जुड़ सकते हैं इस नंबर पर मैसेज करके। वर्तमान में 600 से अधिक लोग पेड ग्रुप में ऐड हैं और हज़ारों लोग, ठीक है, 2 से 3 हज़ार लोग दोस्तों जो हमारे फ्री ग्रुप्स हैं टेलीग्राम के व्हाट्सअप में, उनमें ऐड हैं। तो आप बिल्कुल विश्वास के साथ EXAMgyan Mantra के इस पेड ग्रुप में जुड़ सकते हैं और वन ऑफ द बेस्ट तरीके से अपनी तैयारी को कर सकते हैं। और एक और चीज़, इन्हीं नोट्स से जो पूरी फ्री क्लासेस हैं, ठीक है, तो वो वीडियोस के माध्यम से हम लोग आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। लेकिन जो लोग बहुत अच्छे तरीके से नोट्स से प्रिपेयर करना चाहते हैं तो ये PDF नोट्स हैं दोस्तों, 550 प्लस पेज के हैं, प्रीवियस पेपर्स हैं और इनको सिर्फ AGTA exam के पॉइंट ऑफ व्यू से इसके सिलेबस को देखते हुए, पिछली जो परीक्षाएं हुई हैं उनके पेपर्स को देखते हुए प्रिपेयर किया गया है। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। ये आपको हमारा WhatsApp नंबर दिख रहा होगा, साथ ही साथ नीचे डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप की डायरेक्ट लिंक भी है, ठीक है, तो वहाँ पे आप मैसेज करके इससे संबंधित जानकारी ले सकते हैं। मात्र एक सौ साठ रुपये की फ़ीस में आप वन ऑफ द बेस्ट तरीके से अपनी इस परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। अगली वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।